अगनी 5 दुश्मन पर बरसाए गिया मिशन दिव्यास्तर से दुश्मनों में खो रक्षा शेत्र में भारत की उप्लब्दी से दुश्मन देश घबराय हुए है क्योंकि भारत ने परमाणों मिसाइल अगनी 5 का सफल परीक्षन कर लिया है भारत की अकेली मिसाइल एक साथ कई परमाणों बमले जा सकती है और कई शेहरों को तबह कर सकती है इसलिए दुश्मन देश इस वक्त खौफ में है नवश्कार मैं हूँ आपके साथ हर्ष भार्दवाज आप देख रहे हैं शेष्ट भारत अगनी 5 मिसाइल हो दिव्यास्त्र है जो भारत को सुरक्षित रखेगा और दुश्मन देशों के लिए काल साबित होगा क्योंकि भारत ने अगनी 5 मिसाइल का सफल परिक्षन कर लिया है और अगनी 5 मिसाइल की इतनी खासियते हैं कि इसे दिव्यास्तर भी कहा जा रहा है मिशन दिव्यास्तर को पूरा करने के बाद भारत चुनिंदा देशों की लिश्ट में अब शामिल हो गया है जिसके पास एक मिसाइल से कई परमाणू हत्यार भेजने की शमता है इसकी खासियत इतनी हैं कि दुश्मन देश बेचैन हो जाए इसलिए हम आपको इसकी खासियत जरूर बताएंगे लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने शोशन मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर 5000 किलोमेटर से अधिक की मारक्षमतावाली अगनी 5 मिसाइल का फ्लाइट टेस्ट करने की घोष्ट ना की यानी दुनिया को ये बताया कि भारत रक्षाश्यत्र में कैसे आगे बढ़ रहा है और कैसे ये मिसाइल दुष्मनों के लिए काल साबित होने वाली है वहीं सफल टेस्ट के साथ ही भारत दुनिया के उन चुनिंदा देशों के सूची में शामिल हो गया है जिसके पास MIRV तक्नीक से लेस मिसाइल है MIRV तक्नीक का ये टेस्ट ये भी खुलासा करता है कि भारत अब छोटे छोटे परमाणू बम बनाने में सफल हो गया है MIRV तक्नीक का मतलब है कई परमाणू हत्यार ले जाने वाली एक मिसाइल जो हर हत्यार यानि चोटे चोटे परमाणू बम को अलग अलग गती से सैंकडों किलोमीटर दूर अलग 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 लक्षे को भेदने के लिए प्रोग्राम करती है और दुश्मन के किले को चीन और पाकिस्तान में प्रलेल आ सकते हैं और इसी वज़े से भारत के इन दोनों ही दुश्मनों की नीद उड़ी हुई है यह मिसाइल ना किवल परमाणू प्रलेल आने में शक्षम है बलकि दुश्मन के बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम को भी चक्मा देने में पूरी तरीके से शक्षम है इसलिए एस वक्त सबसे ज्यादा चर्चा MIRV तकनीक की हो रही है दरसल MIRV तकनीक यानी Multiple, Independently, Targetable, Re-Entry, Vehicle तकनीक यह एक ही मिसाइल के अंदर छोटे-छोटे परमाणू वारहेट को फिट करती है इसमें छोटे-छोटे परमाणू बम की संख् चार, पांच या छे भी हो सकती है इससे अगनी 5 मिसाइल एक साथ दुनिया या किसी अन्य दुश्मन के कई शेहरों को एक ही मिसाइल से निशाना बना सकती है इससे अब दुश्मन को आसानी से घुटनों पर लाया जा सकेगा अब यह सर्फ अमेरिका, बिटेन और फ्रांस के पास MIRV मिसाइले हैं तो चीन के पास जमीन से उड़ने वाली मिसाइले हैं वहीं रूस के पास जमीन और समुद्र दोनों से लॉंच होने में सक्षम MIRV मिसाइले हैं अब भारत के पास भी MIRV मिसाइल हैं फिलाल अगनी 5 क ये फ्लाइट टेस्ट ने साबित कर दिया है कि MIRV मिसाइलों में शामिल कॉम्पलेक्स कोर टेक्नालोजी के मामले में भारत पीछे नहीं हैं बेशक चीन लंबी दूरी की मिसाइलों का लगतार निर्माण कर रहा हो लेकिन अब चीन को जवाब देने के लिए भारत ने भी पूरा तंखन दिखा दिया है फिलाल हाली में जानकारी मिली थी कि चीन के पास अब 500 से अधिक परमाणू हत्यार हैं चीन में 2030 तक ऐसे हत्यारों की संख्या 1000 से अधिक हो सकती है सेटलाइट इमिज्ट्री से पता चलता है कि चीन 300 से अधिक नए मिसाइल साइलों का निर्म के मुताबिक भारत के पास 164 परमाणु हत्यार है फिलाल यह कहा जा रहा है कि परमाणु हत्यार युद्ध लड़ने के लिए नहीं है लेकिन किसी ने पहले हमला कर दिया तो भारत जवाबी कारवाई में दुश्मन के दांत खट्टे करने को तयार रहेगा क्यूंकि MIRV मिसा मिसाइले हैं हमें समुद्र से प्रक्षेपित होने वाले परमाणु हत्यारों की शमता हासिल करने के लिहाद से एक लंबा रास्ता तै करना होगा इसके लिए परमाणु संचालित पंडुपियां और परमाणु हत्यार ले जाने वाली मिसाइलों का निर्मान करना होगा और से 1970 के दशक में पहली बार तैनाद किया गया था अमेरिका के बाद सोवियस संग ने इस तक्नीक पर महारत हासिल की और उसे तैनाद किया जिसके बाद अन्य देशों ने भी इस तक्नीक को अपनाया और अब भारत भी इसमें सफलता हासिल कर चुका है फिलाल अगमी 5 एक ऐसे मिसाइल है जो अपनी बड़ी हुई रेंज के चलते लगबग आधी दुनिया को अपनी जद में ले सकती है भारत से लॉंच किये जाने के बाद ये मिसाइल आदे अफरिका, रूस का उपरी हिस्सा, और उस्टेलिया का उत्री भाग और ग्रीन लेंड तक को अपनी जद में ले सकती है इस मिसाइल में तीन स्टेज के रॉकेट बूस्टर का इस्तमाल किया गया है जो सॉलिड फ्यूल पर चलते हैं ये मिसाइल आवास की गती से 24 गुना ज़्यादा तेजी से उड़ती है इस मिसाइल की अधिक्तम रफतार 39,401 किलोमेटर प्रती घंटा है दुश्मन पर सटीक वार करने के लिए इस मिसाइल में लेजर, गाइरोस्कोप, इनर्शियल, नेविगेशन सिस्टम, चीपियस और सेटेलाइट गाइडेंस सिस्टम इस्तमाल किया किया है फिलाल अब तक अगनी सीरीज में अगनी 1, अगनी 2, अगनी 3, अगनी 4 और अगनी 5 मिसाइले विक्सित की जा चुकी है इसमें अगनी 1 पहली जनरेशन की मिसाइल थी जिसकी रेंज 700 से 800 किलोमेटर की थी इसके बाद अगनी 2 एकसित हुई जिसकी रेंज 2000 किलो मीटर से अधिक हुई अगनी 3 की रेंज 2500 किलो मीटर तक हुई जिसके बाद अगनी 4 की रेंज को बढ़ा कर 35 किलो मीटर तक कर दिया किया अब अगनी 5 की रेंज को बढ़ा कर 5,000 से 7,000 किलोमीटर तक कर दिया गया है सही मायनों में समझें तो अगनी 5 मिसाइल की काम्याभी ने पाकिस्तान को कम बलकि चीन को बुरी तरीके से हिला कर रख दिया है और यही वज़े है कि अगनी 5 मिसाइल भारत के रणनीतिक दायरे को अब इस हद तक बढ़ा चुका है कि से रोकने के लिए चीन के पास कोई टेकनोलोजी नहीं है और भारत के दमखम को अब पूरी दुन्या समझ चुकी है फिलाई ऐसी और खबरों के लिए आप देखते रहें श्रेष्ट भारत